नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi के इस एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। जैसा कि पर्वों का महीना फिर से आने वाला है, अभी माघ महीना लगने वाला है, यानी कि 25 जनवरी को पूर्णिमा है, जो कि छत्तीसगढ़ में छेरछेरा मनाते हैं। पूर्णिमा के बाद 26 तारीख से माघ महीना लग जाएगा, जो कि माघ मेला प्रयागराज में लगेगा। तो मैं आप आगे बताऊंगी कि माघ महीना में ऐसे क्या-क्या कार्य हैं जो कि नहीं करना चाहिए और क्यों है माघ महीना में तिल का महत्व, ये भी बताएंगे। माघ महीने में पड़ने वाले जो नौ महापर्व हैं, इन पर्वों में, सभी पर्वों में तिल का महत्व है। तिल खाने का, तिल लगाने का, तिल का हवन करना, तिल का पूजन करना, तिल का भोग लगाना और तिल को दान करना माघ महीने में अति फलदायी है। यानी तिल का जो दान है या तिल का जो भी इस्तेमाल होता है वो सोने के समान होता है। तो मैं आपको बताऊंगी आज कि 26 तारीख से माघ महीना लगने वाला है, तो आप इसमें क्या-क्या न करें और ये जो नौ त्यौहार महापर्व पड़ रहे हैं इसमें तिल का महत्व क्या है। सबसे पहले पुष्य नक्षत्र में शुरू होने वाला माघ महीना अति शुभ है। गुरुवार को पूर्णिमा है, जो कि पहले भी बताई हूँ कि इसमें गुरुवार के दिन और पूर्णिमा भी है, तो गुरुवार के दिन पीपल का भी पूजा होता है। तो इस दिन सुबह सूर्य उदय से दस साढ़े दस बजे तक पीपल में श्री हरि के साथ माँ लक्ष्मी भी रहती हैं, तो इसमें पूजा करें। बहुत शुभ दिन है। 25 तारीख को भी, 26 तारीख को पुष्य नक्षत्र से माघ महीना लग रहा है। इसमें जो भी त्यौहार हैं, यानी कि जो सकट चौथ, अब मैं आपको त्योहारों के बारे में बता देती हूँ, पूरा लिस्ट बता देती हूँ, पंचांग से पूरा लिख के रखी हूँ। तो सकट चौथ, गणेश चतुर्थी, संकटा चौथ जिसको बोलते हैं, तो वो 29 जनवरी को है। तो इस संकटा चौथ में जैसे जो माताएं अपने बच्चों के लिए चौथ व्रत करती हैं, कृष्ण पक्ष का चौथ, तो इसमें तिल का बहुत महत्व रहेगा। तिल का भोग, तिल का यानी तिल का उपटन लगा के नहाना, तिल का हवन, तिल का दान, सभी कुछ तिल, तिल का संकटा चौथ में। यह है 29 तारीख को, तो आप भूलना नहीं, सबको बता भी दे रही हूँ कि नौ महापर्व कौन कौन से हैं। फिर आएगा षटतिला एकादशी। तो षटतिला एकादशी है आपका फरवरी में 6 तारीख को। तो इस षटतिला एकादशी में भी सभी चीज़ें तिल का, यानी भोग, हवन, दान, तिल लगा के नहाना और सभी चीज़ें तिल, तिल से होंगी। जब भी आप तिल का दान करें तो जो भोग होता है वो गुड़ से, यानी कि तिल को भून के गुड़ का लड्डू बना के भोग लगाया जाता है, तो गाय को जरूर खिलाएं, तिल दान भी करें और गाय को भी खिलाएं।
तो छः फरवरी को है छठ तिला एकादशी, फिर तिल द्वादशी। सात फरवरी को है जो द्वादशी का पूजन करते हैं उनके लिए। फिर माघी मौनी अमावस्या, जो कि तिल तर्पण, यानी जो मौनी अमावस्या उस दिन मौन रहते हैं, उसे हर अमावस्या में मौन रह के स्नान करके, मौन रह के जो दान वगैरह करते हैं वो पितरों को मिलता है। मौनी स्नान दान तिल अमावस्या जो कि है नौ फरवरी को। तो इसमें क्या किया जाता है, इसमें जो तिल तर्पण किया जाता है पितरों के नाम से, जैसे कि तुलसी में भी तिल चढ़ा दें, पीपल में भी तिल चढ़ा दें, भोग लगा दें, हवन कर दें, सब कुछ कर लें। तिल तर्पण माघी पूर्णिमा में मौनी अमावस्या के दिन करना, जो कि नौ फरवरी में है। तिल कुंद चतुर्थी, विनायक चतुर्थी जो कि शुक्ल पक्ष में पड़ती है चतुर्थी, उसमें भी ये है तेरह फरवरी को, जो कि भगवान श्री गणेश जी का ही पूजन किया जाता है। तो इसमें भी सभी भोग, स्नान, दान और पूजन में अच्छा तक तिल का होना चाहिए और सभी तिल के नाम से, यानी पूरा जो माघ महीने का पर्व है, आप पंचांग में देखो कि तिल के नाम से ही है पूरा। तिल द्वादशी। बसंत पंचमी में माता का भोग भी तिल, तिल से माँ का भोग लगाना, हवन करना, दान करना, सभी तिल से। बसंत पंचमी है चौदह फरवरी को, चौदह फरवरी को भी माता सरस्वती का पूजन होगा, तिल का प्रसाद और भोग लगेगा। अचला सप्तमी, जिसको रथ सप्तमी भी बोलते हैं, ये सभी शुक्ल पक्ष में, माघ के शुक्ल पक्ष में अचला सप्तमी में भी तिल का अक्षत वगैरह सभी प्रसाद वगैरह तिल का भी होना चाहिए। फिर 21 फरवरी को भीष्म द्वादशी, यानी फरवरी में भीष्म द्वादशी है, इसमें भी पूजन तिल से होता है। अंत में है माघी पूर्णिमा। जैसे कि पूरे महीने में अगर हम कोई चीज़ नियम धर्म से न कर पाएँ तो वो पूर्णिमा के दिन किया जा सकता है। जैसे कि जो हम कार्तिक स्नान वगैरह बताते हैं, पूरे महीने में अगर नहीं लोग कर पाते तो तीन या पाँच दिन का नियम होता है, उसमें कर लेते हैं। तो अगर पूरे माघ में आप बहुत सारी चीज़ें करें, बहुत सारी चीज़ें नहीं करें। माघी पूर्णिमा चौबीस फरवरी दिन शनिवार को मघा नक्षत्र में है, तो इसमें क्या करना चाहिए, माघी पूर्णिमा में हवन बहुत ज़रूरी है। तिल का, काले तिल का हवन। हवन में पांच चीज़ें अति अनिवार्य हैं, जैसे कि तिल, जौ, गुड़, घृत और थोड़ा सा अक्षत यानी चावल। ये पांच चीज़ों का हवन बना के ज़रूर करना चाहिए। भोग प्रसाद में तिल, यानी शनिवार का दिन है तो इस समय तिल का भोग लगता भी है, तो तिल का भोग भी लगाएं। पूर्णिमा है माघी पूर्णिमा, तिल सभी देवी देवताओं को बहुत पसंद है, तिल का भोग लगाएं, तिल से स्नान करें, तिल का दान करें। माघी पूर्णिमा चौबीस फरवरी को है। तो ये मैं आपको बता दी कि ये नौ महापर्वों में सभी पर्वों में तिल से पूजन होगा और तिल से जो प्रयोग होगा वो कितने होंगे कि स्नान से शुरू होगा कि उपटन लगा के स्नान करना, फिर भगवान का भोग, अक्षत तिल से, दान तिल का, और लड्डू जो आप बनाओगे गाय को भी खिलाओगे और किसी भी ज़रूरतमंद को, कोई बच्चा है कुछ, उनको भी दोगे। और माघ में क्या क्या नहीं करना चाहिए वो भी बता रही हूँ। पूरे माघ महीने में, जबकि अभी ठंड ज़्यादा हो गई है, तो आपको कहा जाएगा, जो शास्त्रों में है वो बताया जाता है कि पूरे माघ महीने में पानी को गर्म करके नहीं नहाना चाहिए, यानी चूल्हे पर या राड वगैरह से गर्म करके नहीं नहाना चाहिए। सूर्य को रोशनी में गर्म करके नहा सकते हैं, सूर्य की रोशनी में रखें, गर्म करके नहाए तो उसमें काफ़ी टाइम लग जाएगा, लेकिन जो सुबह का ताज़ा पानी आता है नल का, वो गुनगुना रहता है, उससे नहा सकते हैं। गर्म पानी से माघ महीने में नहाने से बोलते हैं आगामी समय में चर्म रोग होने का आदि मतलब आशंका रहता है, ऐसी मान्यता है, तो नहीं नहाना चाहिए। फिर माघ महीने में मूली का त्याग कर देना चाहिए। जैसे हर महीना में कुछ न कुछ त्याग करते हैं, जैसे कि कार्तिक में बोलते हैं बैगन नहीं खाना चाहिए, सावन में दही नहीं खाना चाहिए, दधी त्याग रहता है। उसी प्रकार से माघ महीने में मूली का त्याग कर देना चाहिए, नहीं खाना चाहिए। ये स्वास्थ्य के लिए भी, स्वास्थ्य के संदर्भ में भी बताया जाता है। सभी चीज़ें जब खाने की चीज़ें आती हैं तो स्वास्थ्य के लिए, जैसे हम तिल बताए तो तिल जब आप खाओगे तो दान भी करोगे तो जो खाएगा वो भी स्वस्थ रहेगा, क्योंकि तिल और गुड़ ये दोनों जब मिश्रित होता है तो इसका जो तासीर, पहले तिल में तेल बहुत होता है, तो ये सब चीज़ें शरीर को पुष्ट बनाती हैं। दान करते हो तब भी जो खाता है वो भी स्वस्थ रहता है। जब आप हवन करते हो तो जो उसका सुगंध होता है उससे जो नकारात्मक शक्तियाँ होती हैं वो दूर भागती हैं, आपके यहाँ सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है। हवन बहुत ज़रूरी होता है, सभी घरों में हवन होना चाहिए। अगर आपके घर में अशांति, धन की कमी, रोग में धन खर्च हो रहा है, पुलिस केस, इस सब में धन खर्च हो रहा है, तो तिल का हवन माघ महीना में करके देखें और ऐसे जगह हवन करें कि पूरे घर में हवन का जो धुआं हो वो जाए। फिर उसके बाद पेठा कद्दू, जैसे कि बहुत सारे लोग अगहन महीने में ही बड़ी बना लेते हैं, जो बड़ी होती है वो बना लेते हैं, पूस महीने में नहीं बनाते, खर मास में नहीं बनाते हैं, फिर माघ महीने में बनाते हैं। जो नहीं बना पाते वो माघ महीने में बनाते हैं। तो जब आप माघ महीने में बड़ी बनाओ तो उस बड़ी में पेठा कद्दू नहीं डाला जाता, ऐसी मान्यता है। माघ महीने में आप अगर बड़ी बना रहे हो तो बिना पेठा कद्दू के बनाएं। उसमें आप इसे फूल गोभी है उसको डाल दें और तमाम चीज़ें हैं, मिर्चा अदरक तो पड़ता है। फूल गोभी की आप इस बार बड़ी बना के देखें, यानी आप बड़ी बनाने का सोच रहे हो तो ऐसी मान्यता है कि माघ महीने में पेठा कद्दू को काट के बड़ी में नहीं डालना चाहिए। तो आपको मैं बता रही हूँ कि क्या-क्या माघ महीने में नहीं करना चाहिए और क्यों ये नौ महापर्वों में सिर्फ तिल का ही दान का, हवन का, भोग का, उपटन का काफ़ी महत्व है। माघ महीना यानी तिल अगर आप दान करते हो तो स्वर्ण माना जाएगा। तिल का उपटन लगाए तो आप लोग स्वर्ण का उपटन लगाए, तिल दान किए या तिल हवन किए, तिल को भोग लगाए तो ये सोना के तुल्य हो जाता है। तो आपको मैं बता रही हूँ। उसी प्रकार से जब आप बसंत पंचमी का पूजा करते हो तो बसंत पंचमी का जो पूजा होता है उसमें आम का मौर, जो बौर फूल होता है, और जो अभी चना बूट आ गया है, जो फलियां हैं, जो ऋतु फल है, इन सब के साथ साथ तिल का भी भोग माँ सरस्वती को लगाना चाहिए। तो मैं आपको माघ महीने के बारे में बताई हूँ। माघ महीने में मौनी अमावस्या के दिन तो मौन होकर नहाना चाहिए, पितरों को तिल वगैरह तर्पण करना चाहिए। जो प्रयागराज में नहाते हैं वो सारे नियम जानते हैं, वो मुहूर्त से नहाते हैं, यानी वहाँ के जो पंडित पुजारी हैं उनको मुहूर्त बताते हैं कि चार बज के इतने मिनट पर, तीन बज के इतने मिनट पर, या रात को दो बजे या पाँच बजे कब मुहूर्त है। तो सारे श्रद्धालु ठंडी वंडी को सब परे करके और गंगा में कूद के स्नान करते हैं। और ये भी मान्यता है कि जो कल्पवास करते हैं वो आग नहीं तापते। आपको मैं बता दूं, हमारे यहाँ से भी कल्पवास करने जाते हैं तो कितनी भी उनको ठंडी लगेगी तो आग ऐसे हाथ करके नहीं तापते। यानी अभी तो पहले तो चूल्हा वगैरह में भोजन बनाते थे जो जाते थे कल्पवास में, अभी तो गैस वगैरह सब ले जाते हैं जो एक महीने रहते हैं। ऐसी ऐसी मान्यताएं हैं कि क्या क्या नहीं करना चाहिए। जब वहाँ भोजन, जो जो भोजन बनाते हैं एक महीने रह के, वो सात्विक भोजन बनाते हैं, यानी लहसुन, प्याज और तमाम और सब चीज़ें, गोभी, गाजर, ये सब चीज़ें नहीं खाते। सात्विक यानी लिट्टी चोखा या खिचड़ी, ये सब चीज़ें घी डाल के, दही डाल के सब चीज़ें खाते हैं। लेकिन खाने से पहले दान जरूर करते हैं। यानी जब नहाते हैं गंगा किनारे, नहाने के बाद वहीं पर दान कर देते हैं, फिर अपने टेंट में आके कुछ खाते हैं। ये नियम है। जब हम कहते हैं स्नान दान पूर्णिमा, यानी आप स्नान किए वहीं दान करो। स्नान दान अमावस्या, स्नान किए वहीं दान करो। यानी नदियों में नहा रहे हो तब, या घर में नहाए तो कोई याचक आ गया उस समय, तो पहले दान कर दो फिर पूजा करो। तो आप सोचोगे हम पूजा कर लें फिर दान करें तो चला जाएगा, दान करो। इसीलिए जो माघ मेला में नहाते हैं वो नहाने के बाद दान करने के बाद ही कुछ ग्रहण करते हैं। अगर ऐसे नियम घर में भी बना लो कि पूरे महीने में नहाने के बाद दान करो, कोई नहीं मिला तो गौ माता है उनको भी कुछ खिला दो। तो आपको मैं माघ महीने के बारे में बताई हूँ। आगे जो भी पर्व आएंगे उसका वीडियो देने का प्रयास करूँगी। हमारे Asan Zindagi में बहुत सारे वीडियो डले हैं, बिना बीज के आंवला मुरब्बा, बहुत सारे वीडियो हैं, आप सर्च करके देखें। हमारे चैनल Asan Zindagi को सब्सक्राइब कर लें, हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।